Hey guys, Mr.mistaker is here. First of all thank you so much इस वाली वीडियो को इतना प्यार देने के लिए। और आप में से बहुत सारे सब्सक्राइबर के कमेंट आए थे इस मूवी की हिडन डिटेल पार्ट टू के लिए। अगर आपने Brahmāstra movie की हिडन डिटेल वाली वीडियो नहीं देखी है, जिसमें मैंने ऑलरेडी 14 डिटेल्स कवर अप की थी, वो ऊपर आपको आई बटन पर शो हो रही होगी। तो ये वीडियो देखने के बाद आप वो वीडियो भी एक बार जरूर चेकआउट करना। So without wasting any more time, let get start. Number one, इस सीन में Shiva ईशा के फोन आने का वेट कर रहा होता है एंड इस फोन के डिस्प्ले को अगर आप गौर से देखोगे, इसमें एक नंबर है जो कि ब्लर नहीं किया गया। I am damn sure 99% लोगों ने इस नंबर पर गौर नहीं किया होगा। अनफॉर्चुनेटली ईशा का नंबर जो मेकर्स ने यूज किया है वो डेड नहीं बल्कि वर्किंग में है। एंड जब मैंने इस नंबर को अपने फोन में डायल किया, ईशा इज देयर?
कौन बोल रहे हैं?
सर मैं mr.mistaker बोल रहा हूँ।
हैं जी?
mr.mistaker सर, आपने Brahmāstra movie देख रखी है?
तो बोलो, वो क्या बात थी उसमें?
एक्चुअली ईशा ने जो नंबर यूज किया है ना, वो सेम आपका ही नंबर है।
हाँ,
आप एक बार Brahmāstra movie देखना।
मेरा नंबर, हाँ, मेरा नंबर है, हाँ मेरा है वो। अरे आप वीडियो तो बनाते, लेकिन मेरा जीना तो हराम कर रखा है बेटा। रात देखते ना, दिन देखते ना, एक दिन में पाँच पाँच सौ टेलीफोन आते हैं, मैं किस किस को जवाब दूं?
आ, सर 500 फोन आते हैं आपके पास?
आप ए, एक दिन में आप कम से कम ढाई लाख आदमी बात कर चुके हैं।
ओह सर, एक्चुअली उसमें आपका नंबर पूरा शो हो रहा है इसलिए।
हाँ तो सेव तो हो रहा है कारण, मैं क्या करूं? मेरे साथ मैंने तो उसकी एफ आई आर भी दर्ज करवा दी बेटा,
अरे सर,
उनको नोटिस भी भेज दिया। और वो मुझे ही समझते कि को आते, कोई बेचारे नौकरी मांगते, कोई कह एक्टिंग का पार्ट दे दो, तो किसको कहाँ से नौकरी दूं मैं?
आ, सर नंबर चेंज कर दीजिए आप। सर इसलिए मैंने कॉल किया सर, आप नंबर you number change कर दीजिए आप अपना।
तो आप, आप कहाँ से वो कर रहे हैं मुझे?
ये कॉल ईशा ने तो नहीं बल्कि किसी साहिक अंकल ने उठाया था। और प्लीज आप इस नंबर पर कॉल मत करना। लेकिन यहीं पर एक और डिटेल है, Shiva की फोन की डिस्प्ले क्रैक्ड है एंड ये डिस्प्ले तब क्रैक्ड हुई थी जब इस सीन में Shiva और रफ्तार की फाइट हुई थी। नंबर टू, इस सीन में जब अनीश इस ट्रक को नीचे खाई में फेंकने वाला होता है तो जुनून कवच अस्त्र को प्रकट होने के लिए बोलती है। लेकिन आपको लग रहा होगा कवच अस्त्र ने इमीडिएटली दोनों को कवर अप किया है, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पर जब आप ध्यान से देखोगे तो जुनून ने यहाँ पर जोर को टच किया था ताकि कवच अस्त्र जोर को भी प्रोटेक्ट कर ले। Number three, I am damn sure normal speed में आपने ये डिटेल मिस कर दी होगी। जब टेंजिंग के ऊपर जुनून पीछे से वार करती है तो टेंजिंग इस पहाड़ से सीधा नीचे गिरता है। अगर मैं इस सीन को आपको स्लो मोशन में दिखाऊं तो एक्चुअल में ईशा ने उसको पकड़ने की कोशिश की थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसका हाथ टेंजिंग के कपड़ों से स्लिप हो जाता है। अगर ईशा यहाँ पर टेंजिंग को पकड़ लेती तो शायद टेंजिंग बच जाता। नंबर फोर, जब Shiva फर्स्ट टाइम ईशा से लिफ्ट में बात करता है तो ईशा उससे ये लाइन बोलती है,
एक बंदर से मिली थी, फिर वो लिफ्ट से गिर गया।
एक्चुअल में ईशा के डायलॉग के थ्रू मेकर्स ने हमें पहले ही बता दिया था मोहन भार्गव की डेथ के बारे में एंड सेम टू सेम इसी के अकॉर्डिंग हमें मोहन भार्गव की डेथ दिखाई गई।
वेल, अगर मैं पर्सनली बताऊं तो मुझे सभी अस्त्रों में से वानर अस्त्र सबसे कूल लगा। और आप मुझे कमेंट करके बताओ आप किस अस्त्र को पसंद करते हैं। नंबर फाइव, गुरुजी अनीश और साइंटिस्ट की मौत के बाद एक इमरजेंसी मीटिंग करते हैं जिसमें सारे Brahmāstra के मेंबर होते हैं। एंड वो ये भी बताते हैं किसी Brahmāstra के मेंबर के मरने के बाद ये सभा उनके टाइम की दूसरी सभा है। It means पहले भी किसी Brahmāstra के मेंबर के मरने के बाद ऐसी ही कुछ मीटिंग या फिर सभा हुई है जिसमें गुरुजी भी अवेलेबल थे। मे भी हो सकता है पार्ट टू में ये सारी चीजें हमें दिखाई जाए एंड ये भी दिखाया जाए कौन वो मेंबर्स थे जिनके मरने के बाद ये सभा हुई थी। नंबर सिक्स, जब गुरुजी Shiva को ट्रेंड कर रहे होते हैं तो गुरुजी के पैरों को जब आप गौर से देखोगे तो यहाँ पर गुरुजी के पैर मिसिंग हैं। Maybe this is the major glitch of VFX and पूरी मूवी में यही वो एक ऐसा सीन है जिसमें आपको वीएफएक्स का ग्लिच देखने को मिलेगा। लिटरली गाइस, पूरी मूवी के टॉप क्लास वीएफएक्स को देखने के बाद फाइनली ग्लिच मिल ही गया। नंबर सेवन, इस सीन में Shiva गुरुजी के मोटिवेशन के बाद फायर को यूज करता है तो उस फायर का एग्जैक्ट रिफ्लेक्शन गुरुजी के चश्मे पर दिखता है एंड ये शो कर रहा है मेकर्स कितने सीरियस थे इस मूवी को लेकर और कितना डिटेलिंग पर काम किया गया है इसके वीएफएक्स को लेकर। एंड लिटरली गाइस, मुझे पर्सनली बुरा लगा था जब इस मूवी को लेजर लाइट शो बोला गया था। एंड मुझे पता है जितने लोगों ने ये चीज ट्रेंड कराई थी उन्होंने जब इस मूवी को देखा होगा उनके दिलों में भी इस मूवी के लिए इज्जत बढ़ गई होगी। तो गुरु लोग इससे हमें सीख मिलती है, डोंट जज ए बुक बाय इट्स कवर। लेकिन ये चीज ADIPURUSH पर लागू नहीं होगी। नंबर एट, इस सीन में जब Shiva गुरुजी से पूछता है,
क्या ऐसा हो सकता है कि मेरी अग्नि ने मेरी माँ की जान ले ली?
It means he does not confirm कि उसकी माँ उसी की अग्नि से जलकर मरी है। एंड इसी सीन के जस्ट बाद गुरुजी ने एक लाइन बोली थी,
प्यार की आग भस्म कर ही नहीं सकती।
एग्जैक्ट यही, प्यार की अग्नि भस्म कर ही नहीं सकती। अगर गुरुजी की इसी लाइन को Shiva से कनेक्ट करें तो Shiva भी अपनी माँ को कहीं ना कहीं प्यार करता होगा, भले ही वो छोटा क्यों ना हो। तो पर्सनली मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है Shiva की माँ Shiva की अग्नि से नहीं बल्कि यहाँ पर मैटर कुछ और था। लेट्स सी, देखते हैं पार्ट टू में क्या होगा। नंबर नाइन, जब गुरुजी के मठ पर जुरून और उसके लोग हमला कर देते हैं तो जब जोर गुरुजी को मार रहा होता है तो यहाँ पर ईशा टेंजिंग की आईज बंद कर देती है बिकॉज वो नहीं चाहती थी टेंजिंग इतनी छोटी सी उम्र में ये सब चीजें एक्सपीरियंस करे एंड दैट्स वाई ईशा उसकी आईज को कवर अप कर लेती है। वैसे इतनी छोटी उम्र में टेंजिंग ये सब क्यों कर रहा था? Well who knows. Number ten, in the climax scene जब Shiva अग्नि से बनाए गए त्रिशूल से जोर को हिट करता है तो इस सीन को अगर मैं स्लो मोशन में आपको दिखाऊं तो यहाँ पर जोर की बॉडी से रेड कलर का एक ऑरा बाहर निकलता हुआ दिखाई देगा। और आपने अवेंजर्स एंड गेम तो देखी ही होगी, तो उसमें गुरु माँ हल्क से बैनर को, आई मीन बैनर की सोल को कुछ इसी तरीके से अलग करती है। तो अगर ये चीज यहाँ पर अप्लाई करें तो एक्चुअल में जोर की इविल सोल बाहर निकल रही है जिसका कलर रेड है एंड इसी कलर के साथ आपको यहाँ पर एक और कलर दिख रहा होगा जो कि नंदी अस्त्र का है। तो यहाँ पर रेड कलर यानी डार्क एनर्जी को ज्यादा ताकतवर दिखाया गया है, इस वजह से रेड लाइट नंदी अस्त्र के ब्लू लाइट को कवर कर लेती है। And literally guys this details too much awesome. Number 11, इस सीन में जब Shiva रफ्तार पर फायर कर रहा होता है तो Shiva की आईज फर्स्ट शॉट में ब्लिंक हो जाती है, जो कि शो कर रहा है उसने अपनी लाइफ में कभी भी गन नहीं चलाई। एंड जब उसके शॉट मिस होने लगते हैं तो वो रफ्तार पर एम रखने के लिए अपने दोनों हाथों का यूज करता है। This is the clever details that I notice. Number 12, इस सीन में जुनून जब इन बॉक्सेस को बंद कर रही होती है तो इसमें आप ध्यान से देखोगे इनमें ए के फोर्टी सेवन होती है जो कि ये लोग यहाँ पर यूज करते हैं। नंबर 13, जब Shiva फर्स्ट टाइम आश्रम में एंटर होता है तो आश्रम के गेट पर डिफरेंट टाइप का लॉक होता है जो कि ब्लू शाइनिंग करता है। मे बी हो सकता है ये कोई काइंड ऑफ अस्त्र हो जो गुरुजी ने लॉक के फॉर्म में यूज करा है। एंड ये डिटेल हमारी एक सब्सक्राइबर एट द रेट कंप्यूटर की साइंस ने हमें बताई थी। So big shout out to him. Number 14, इस सीन में Shiva फायर को फुल पोटेंशियल में यूज करता है तो जुनून वर्चुअली जल अस्त्र का यूज करती है। और अगर आप जुनून के बैकग्राउंड पर फोकस करेंगे तो उसके बैकग्राउंड में रेन लाइटनिंग हो रही है और ये सेम रेन लाइटनिंग आप यहाँ भी देख सकते हैं। इट मींस जुनून क्लाउड्स एंड लाइटनिंग को कंट्रोल कर रही थी उस पर्टिकुलर एरिया में बारिश कराने के लिए। एंड इन क्लाउड्स ने उसी पर्टिकुलर एरिया में बारिश कराई थी जितने एरिया में Shiva की फायर थी। So these were the details that I notice at 0.25x speed. I hope so Brahmāstra movie की ये डिटेल्स आपको पसंद आई होंगी। अगर आपने मेरी ये वाली वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो एक बार चेकआउट जरूर करना। और इस वीडियो पर कैसे भी नए आ गए हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। So that's it for today guys, जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।